टेलीविजन के पॉपुलर शो दकबिल शर्मा शो के सैट पर मज़िदार किस्से होते ही रहते हैं ऐसे ही एक और किसा दकबिल शर्मा शो में हुआ दे कपिल शर्मा शो में बॉलिवुट के दिगज अभिनीता जितेंद्र अपने बेटे दुशार कपूर के साथ पहुचे जितेंद्र इससे पहले भी शो में आ चुके हैं लेकिन इस बार वो जादा मस्ती भरे अंदाज में नजर आए शो के दुरान कपिल शर्मा ने जितेंद्र से उनकी जवाने के दिनों के धेल सारे रास खुलवाने की कोशिश की जितेंद्र ने भी शूटिंग के वक्त के मज़िदार किस से शेर किये और सभी को खोब हसाया कपिर शर्मा ने जितेंद्र से पूछा कि शूटिंग के दुरान सेट पर सबसे जादा मचा किया कौन होता था इस पर जितेंद्र ने महमूद साहब का नाम लिया और एक मज़िदार किस्सा सुनाया जितेंदर ने बताया कि एक फिल्म की शूटिंग के दुरान फिल्म के एक सीन में जितेंदर को हसना था मगर उन्हें हसी नहीं आ रही थी ऐसे भी महमूद ने उनसे कहा कि जब हसने वारा सीन आये तो वो कुछ न करें बस उनकी तरफ देख लें जब जितेंद्र ने उनकी तरफ देखा तो महमूद वहाँ पर पैंट खोल कर खड़े थे जितेंद्र ने जैसे ही एक कुस्सा सुनाया वहाँ मौजूद सभी लोग जोड़ जोड़ से हसने लगे शो के दरान अर्चना ने जितेंद्र से पूछा कि अक्षे इंडूस्ट्री में इतने फिट हैं और वह सुबह जल्दी उठते हैं जितेंद्र ने इसका जबाब देते हुए कहा कि अक्षे जल्दे इसलिए उड़ते हैं क्योंकि उनके पास काम है अब मेरे पास तो कोई काम ही नहीं है हैस्टाइल को लेकर भी जितेंद्र ने कहा कि आज कल तकनीकी का इस्तमाल कर सुबह एक्टर जैसी हैस्टाइल करते हैं वो शाम को भी वैसी ही होती है उनके जवाने में ये सब नहीं होता था जितेंद्र ने सेट पर कई सारे किस्ते शेयर किये और सभी को बहुत गुदगदाया Subscribe our channel and press the bell icon for more updates